जमशेदपुर के बिरसा नगर में बन रहा है pmawas, जहां 705 करोड़ की लागत से 32 ब्लॉक में लगभग 9600 आवास का निर्माण कराया जा रहा है। जिन परिवार के पास अपना घर नहीं है वह फ्लैट लेने के लिए अपना दिन रात एक कर रहे हैं। कुछ परिवार तो इस फ्लैट को लेकर नए नए सपने सजा रहे हैं, पर इस pmawas की सच्चाई ही कुछ और है। तो देखिए सोशल संवाद की तरफ से बिरसा नगर pmawas की स्पेशल रिपोर्ट।
सच्चाई वो नहीं जो होर्डिंग और पोस्टर में है, सच्चाई वो है कि जिस घर में वो गरीब के लोग रहने वाले उसका निर्माण कैसा हो रहा है। ये बताइए कि आठ नौ महीना से रड आप देख रहे हैं कितना जंग लगा हुआ है, ये देखिए हाथ मारिए और इसके बाद जंग देखिए किस तरीके से आप, तो क्या ये मजबूती के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा रहा है? यहाँ पर भूल जाइए कि टाटा स्टील और जिंदल लग रहे हैं, यहाँ जितने भी लोकल कंपनियां थी सबको घुसा दिया गया। ये गड्ढे देखिए, देख रहे हैं, खोद कर सालों से इसी तरीके से पड़े हैं। आखिर इसकी जवाबदेही किसकी है, कौन? नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण, मैं pmawas के साइट पर हूं और आपको सच्चाई से रूबरू कराने के लिए फिर से एक बार लेकर आए हैं। सच्चाई वो नहीं जो होर्डिंग और पोस्टर में है, सच्चाई वो नहीं कि गरीबों के लिए आवास बन रहा है और लॉटरी आवंटन सब कुछ हो जा रहा है, बड़े-बड़े पोस्टर बैनर इनाम सब कुछ मिल जा रहा है। सच्चाई वो है कि जिस घर में वो गरीब के लोग रहने वाले उसका निर्माण कैसा हो रहा है उसको लेकर। इसलिए कि सरकारी जब भी कोई प्रोजेक्ट तैयार होता है तो सबसे ज़्यादा सवाल उसके मजबूती, क्वालिटी, क्वांटिटी की बात हो रही है। देखिए इधर बहुत ही खूबसूरत टावर बन रहा है और जो ज़मीन से ऊपर निकल गया, लेकिन दूसरी सच्चाई ये है कि आप इन टावरों को भी देखिए जो पिछले आठ या नौ महीने से, जब हम बहुत पहले जब यहाँ पर आए थे, जब फाउंडेशन हो रहा था दिखाए थे, उसके साथ स्थानीय विधायक भी आए थे, इसकी क्वालिटी और क्वांटिटी को लेकर उन्होंने सवाल उठाया। अब इस बताइए, ज़्यादा कुछ तो हम नहीं समझते, लेकिन उन समझदार इंजीनियरों से जो लगातार फाउंडेशन पर जब हम लोगों ने सवाल उठाया था तो कहा था कि भाई वो अपने फाउंडेशन अपने हिसाब से कर रहे हैं, लेकिन ये बताइए कि आठ नौ महीना से रड आप देख रहे हैं कितना जंग लगा हुआ है, ये देखिए हाथ मारिए और इसके बाद जंग देखिए किस तरीके से आप पूरा ये रस्ट देखिए। तो क्या ये आठ नौ महीने से इस तरीके के इन तमाम टावरों में रस्ट लगे हुए हैं। अब जिस इस इस पर जब पिलर खड़ा होगा, जब इस पर फाउंडेशन इसी, इसी के ऊपर पूरा जो है बिल्डिंग आप देख रहे हैं कितने लंबे लंबे टावर बन रहे हैं, सात तल्ला और आठ तल्ला तक बारह हजार परिवारों के लिए तैयार हो रहा है। कोई छोटा मोटा कॉलोनी नहीं है, कई अपार्टमेंट को आप मिला देंगे तब जाकर इतना जो टावर तैयार होगा। तो क्या ये मजबूती के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा रहा है? हम रड की कंपनी का नाम तो भूल जाइए, यहाँ पर भूल जाइए कि टाटा स्टील और जिंदल लग रहे हैं, यहाँ जितने भी लोकल कंपनियां थी सबको घुसा दिया गया धीरे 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 करके। आप उसमें मत जाइए, लेकिन ये देखिए इसी तरीके से देखिए कई टावर है, छः और सात महीना पहले इस तरीके से बारिश, पूरी बारिश इसी तरीके से उन्होंने पानी खाया और अब पता नहीं कब दो साल बाद, तीन साल बाद कंट्रैक्टर काम की शुरुआत करेगा और अब वो तो नहीं लगता है कि फिर से नया इसी फाउंडेशन पर, इसी रड पर वो अपनी ढलाई करेगा और कोई एक टावर नहीं है, कोई एक की कहानी नहीं है। आगे आपको और भी हम दिखाएंगे। जब आप जैसी pmawas के तरफ इंटर करते हैं तो आप देखिए एनपीसीसी जो है, एनपीसीसी के कई जो सब उन्होंने सब लेट किया है, कई उनके ऐसे कंट्रैक्टर है जो फाउंडेशन खोद कर सालों से गायब हैं, केवल उन्होंने रड खड़ा कर दिया। ये देखिए, देख रहे हैं, इसी तरह खुले आसमान में रड जो है जंक में जो तब्दील हो गया है। इन्हीं रड के सहारे छत की ढलाई हो रही है, फाउंडेशन बन रहा है। तो आप समझ जाइए कि इनकी मजबूती किस हालात में होगा। और तभी जब छत बनता है साल दो साल में फिर दरक जाता है और भरभरा के गिर जाता है तो लोग सवाल उठाते हैं। तो आप देखिए, चलिए आप देखिए किस हालात में, अगर जिसका फाउंडेशन ही ये हालात होगा तो फिर आगे क्या होगा, बाकी आपको सोचना। पहले चलिए देखिए pmawas की असली तस्वीर को देखिए और फिर सवाल पूछिए उन अधिकारियों से। और हो सकता है कि यहाँ पर वो अधिकारी नहीं आए हैं तो कैमरे से हम ही दिखा दे। देखिए ये pmawas का निर्माण हो रहा है। आगे जो कुछ टावर हैं उसको ही मत देखिए, पीछे भी आकर देखिए ये क्या हालात है। और इधर ये देखिए, ये गड्ढे देखिए, देख रहे हैं, खोद कर सालों से इसी तरीके से पड़े हैं। आखिर इसकी जवाबदेही किसकी है? कौन? जुडको के लोगों को नगर विकास के सचिव जवाब देंगे। कल का ये टावर गिर जाएगा तो हजारों परिवार उजड़ जाएंगे। कौन जवाब देगा? जिला प्रशासन, नगर निगम, कौन? ये देखिए, क्या भरोसा है कि इस पर जब बिल्डिंग बनेगी तो क्या आप मान के चल रहे हैं, क्या कुछ होगा? खुद सोचिए और खुद ही ये करिए। हम तो सिर्फ तस्वीर आपको दिखाते रहे हैं और फिर से दिखा रहे हैं कि किस तरीके से इसके निर्माण में लापरवाही हो रही है, घोर लापरवाही। ये मान के चलिए, किसी की भी अगर चिंता है तो आप देखिए, आपको हमने तीन से चार टावर वहां दिखा दिया, यहां पर देखिए दो टावर का, और आगे आप घुसते ही आप देखेंगे कि किसी भी तरह की कोई जवाब देनी, सिर्फ मजाक हो रहा है घर के नाम पर, pmawas के नाम पर। उन अधिकारियों को फर्क नहीं पड़ता आपके। इस देश में आप देख रहे हैं कि पुल पुड़िया, ओवर ब्रिज, घर कितने बन रहे हैं और गिर जा रहे हैं। यहाँ अभी निजी घर आपने देखा, निजी इतनी बड़ी बिल्डिंगें गिर गई, तो क्या आपको नहीं लगता है कि इस तरीके से जो जंग खाए हुए रड पर जब इतने बड़े फाउंडेशन खड़ा होगा तो उसका क्या हाल होगा? इस सवाल थोड़ा सोचिए और जवाब मांगिए। और उनकी जो है ना, जो इनके जिम्मेदार अधिकारी हैं कंट्रैक्टर से ज़्यादा, उनसे ये पूछना होगा। तो आगे हम आपको और भी तस्वीरें दिखाएंगे और आप देखिएगा और फिर बताइएगा। धन्यवाद।